तो इंडिया में एक ऐसी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कंपनी आने वाली है, जिसकी वजह से Airtel और Jio जैसी कंपनियों की टेंशन बढ़ी हुई है। इस कंपनी का नाम है starlink, जो कि Elon Musk की कंपनी है और ये सैटेलाइट के माध्यम से आपको इंटरनेट उपलब्ध कराएगी। तो क्या इंटरनेट को लेके सच में अच्छे दिन आने वाले हैं? और ये Jio और Airtel जैसी कंपनियों की जो मोनोपोली है, वो क्या खत्म होने वाली है? ये सब कुछ जानते हैं जरा डिटेल में। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियोज लेके आता रहता हूँ। तो देखो, अभी तक हम अपने घरों में जो इंटरनेट यूज करते थे, चाहे वो ब्रॉडबैंड हो चाहे वो मोबाइल नेटवर्क हो, तो इस इंटरनेट की सप्लाई या तो केबल के थ्रू दी जाती थी या फिर मोबाइल टावर्स के थ्रू दी जाती थी। लेकिन ये जो starlink कंपनी है, ये सीधा सैटेलाइट से आपके घर पे इंटरनेट की कनेक्टिविटी उपलब्ध कराएगी। और ये प्लान कोई हवा में नहीं है, दूसरे देशों में ये सक्सेसफुली काम भी कर रहा है। अब जैसे हम अपने घरों में छतरी वाले डीटीएच यूज करते हैं, जैसे कि Tata Sky, Dish TV, Airtel वगैरह, तो उनकी कनेक्टिविटी भी सैटेलाइट से ही होती है। ठीक उसी तरह से आपके घर पे starlink का एक डिवाइस यानी कि एक किट लगेगा और वो किट आपको सीधा सैटेलाइट से कनेक्ट करेगा और उसी सैटेलाइट से आपको सीधा इंटरनेट कनेक्शन आपके घर पे मिलेगा। अब ये टेक्नोलॉजी उन जगहों के लिए ज्यादा जरूरी है जहां पे इंटरनेट की कनेक्टिविटी आज भी ठीक से नहीं पहुंची है। ऐसे दूर दराज के जो गांव हैं या पहाड़ी इलाके हैं जहां पे मोबाइल टावर्स या केबल के थ्रू इंटरनेट अच्छे से नहीं पहुंचा है, उनके लिए ये टेक्नोलॉजी काफी हेल्पफुल साबित होगी। अब ये starlink जो कि Elon Musk की कंपनी है, ये बाहर की कंपनी है, तो इंडिया में इसको सर्विस देने के लिए इनको गवर्नमेंट से इसका परमिशन लेना होगा। जैसे कि जब इंडिया में 5G start हुआ था तो आपने सुना होगा कि 5G spectrum की नीलामी हुई थी। अब जिसने ज्यादा बोली लगाई उसने 5G के स्पेक्ट्रम खरीदे और उसके बाद वो कंपनी इंडिया में 5G services provide कर सकती है। तो इस तरह ये जो सैटेलाइट इंटरनेट है इसका भी स्पेक्ट्रम है। अब यहाँ पे गवर्नमेंट ने सैटेलाइट इंटरनेट की नीलामी करने के बजाय सीधा सीधा उसकी कीमत लेके और उसको starlink को आवंटित करने का मन बनाया और गवर्नमेंट के इस फैसले से Elon Musk भी सहमत थे। लेकिन अब यहाँ Jio और Airtel जैसी कंपनियों को आपत्ति हो रही है कि सरकार ने जैसे 5G spectrum की नीलामी की थी, यानी कि उसकी बोली लगाई गई थी कि जो ज्यादा पैसे देगा वो इसके स्पेक्ट्रम खरीदेगा, उसी तरह से सैटेलाइट इंटरनेट की भी बोली लगनी चाहिए, उसकी भी नीलामी होनी चाहिए, न कि इसको पैसे लेके और किसी एक कंपनी को दे दिया जाना चाहिए। तो सरकार और Jio Airtel जैसी कंपनियों के बीच में ये मामला थोड़ा फंस रहा है। तो अभी देखते हैं आने वाले टाइम में सरकार क्या डिसीजन लेती है। लेकिन जैसे ही starlink को इसका स्पेक्ट्रम मिल जाता है, ये कंपनी इंडिया में भी अपना सैटेलाइट इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करना जल्दी ही शुरू कर देगी। अब बात करते हैं कि क्या एक्चुअल में starlink जैसी कंपनी के आने से Jio, Airtel और Vi को कोई फर्क पड़ेगा। तो इस बात का जवाब मैं हाँ या ना में नहीं देके आपको इस तरह से समझाता हूं कि जो Jio, Airtel और Vi जैसी कंपनियां हैं वो आपको सेलुलर सर्विस प्रोवाइड करती हैं और सेलुलर सर्विस के माध्यम से ही वो आपको इंटरनेट भी प्रोवाइड करती हैं। और ये जो starlink जैसी कंपनी है ये आपको सैटेलाइट के थ्रू सिर्फ और सिर्फ इंटरनेट उपलब्ध कराएगी। तो आप व्हाट्सअप कॉलिंग वगैरह कर सकते हैं, लेकिन आप डायरेक्ट जो अपने सिम कार्ड से कॉलिंग करते हैं वैसी सर्विस इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो starlink के आने से ये Jio और Airtel की जो ब्रॉडबैंड सर्विसेज हैं या इनके जो four G five G internet services हैं उन पे असर पड़ेगा, वो भी उस केस में जब starlink की सर्विस Jio, Airtel और Vi जैसी कंपनियों से सस्ता होगा तब। अब जहां तक मुझे जानकारी है, सुनने में ये आया है कि ये जो starlink कंपनी है इसका जो सैटेलाइट इंटरनेट है ये नॉर्मल यूजर को थोड़ा महंगा पड़ेगा, क्योंकि इसका सर्विस यूज करने के लिए सबसे पहले तो आपको इसका किट यानी कि इसका जो डिवाइस है वो परचेज करना होगा, जिसकी कीमत भी आपको ज्यादा पे करनी पड़ेगी। अब वो कीमत एग्जैक्ट कितनी होगी ये जब starlink इंडिया में आएगा तो ही पता चलेगा। और इसके अलावा इसके जो इंटरनेट के मंथली प्लान होंगे वो प्लान भी Jio, Airtel और Vi से हो सकता है कि महंगे हो, क्योंकि सैटेलाइट इंटरनेट से आपको कनेक्टिविटी तो अच्छी मिलेगी, लेकिन चूंकि ये टेक्नोलॉजी महंगी है तो उम्मीद है कि इसकी सर्विसेज यानी कि इसके प्लान्स वगैरह भी महंगे ही होंगे। तो अगर ये starlink कंपनी इस टेलीकॉम कंपनियों से सस्ता इंटरनेट लेके आती है तब तो आम पब्लिक का कुछ फायदा है, क्योंकि उस प्रेशर में आके हो सकता है कि टेलीकॉम कंपनियां भी अपने प्लान सस्ते करें। और अगर starlink का प्लान Jio, Airtel और Vi जैसी कंपनियों से भी ज्यादा महंगा रहता है तब तो लोगों की मजबूरी है Jio, Airtel और Vi जैसी सर्विसेज को यूज करना, क्योंकि कॉल भी तो करना है। वैसे जब starlink की ये सर्विस इंडिया में शुरू हो जाएगी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और मुझे भी जैसे ही इसके बारे में कुछ नया अपडेट पता चलता है तो मैं वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।